आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। अभी हम लोग समरी देखेंगे the ball poem poem का। इसके राइटर जॉन बेरीमैन हैं और ये बहुत ही अच्छा पोएम है। तो चलिए इसको अच्छे से कम समय में समझते हैं। It is a very good poem written by John Berryman. जैसे कि हमने जाना कि ये बहुत अच्छा पोएम है जिसको जॉन बेरीमैन ने लिखा है। In this poem the poet tells us about our reaction towards some material loss. कि इस पोएम में, इस कविता में जो पोएट हैं, कवि हैं, वो हमको बता रहे हैं कि हम कैसा रिएक्ट करते हैं जब कोई चीज़ हमारा खो जाता है। हम सब लोग ऐसा ही रिएक्ट करते हैं ना, ध्यान रखिएगा। बहुत ही अच्छा पोएम है। One day the poet sees a young boy who had lost his ball in the water and he is very upset said. एक दिन की बात है, कवि जो है ना, एक नौजवान लड़के को देखते हैं जो कि अपने बाल को पानी में खो देता है और उसके कारण वो बहुत ज़्यादा अपसेट या दुखी रहता है। He can buy several new balls, but he had a very deep emotional attachment and memories associated with the ball, so regrets over the loss of his ball. तो देखिए, बाल तो जो ज़्यादा कीमत का चीज़ होता नहीं है, बहुत सारे बाल खरीद सकता है, लेकिन उसका एक गहरा भावनात्मक अटैचमेंट या संबंध होता है उस बाल के साथ में और यादें जुड़ी रहती हैं, तो इसीलिए उसको बहुत ज़्यादा इस बाल के खो जाने पे पछतावा होते रहता है। तो पोएट उसको कैसे समझते हैं या समझाते हैं, आगे देखते हैं। The poet is indirectly trying to tell us that we should learn how to cope up with the loss. तो देखिए, इसमें कवि जो है ना, हमको इनडायरेक्टली या प्रत्यक्ष रूप से यह बताना चाह रहे हैं कि किस प्रकार से हम हानि का सामना करें, या हानि को बर्दाश्त करें और जो हानि है उससे कैसे हम सीखें। Losses and gains are the facts of our life. तो जीवन में जस अपजस, हानि लाभ, लाभ हानि, ये सब जीवन का एक हिस्सा है। लॉसेस और गेन्स जो है ना, लाइफ के एक फैक्ट होते हैं। Money is external but we can not buy each and every thing with money. और जो पैसा है ना, वो बाहर का चीज़ है, वो हमारे भावनाओं से जुड़ा हुआ चीज़ नहीं है और पैसे से हम प्रत्येक चीज़ को या हर चीज़ को नहीं खरीद सकते। This loss make boy learn that gains and losses are part and parcel of life. और ये जो हानि होता है उस लड़के को सिखाता है कि हानि और लाभ जीवन के हिस्सा हैं और इनको आप जीवन से अलग नहीं कर सकते। In the end the poet tells that those whom we love and all our materialistic possessions will not be with us forever. और आखिरी में बहुत बड़ा ज्ञान हमको कवि इसमें देना चाहते हैं, पोएट बताना चाहते हैं कि हम जिनसे प्यार करते हैं या जो सारी मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं आसपास की, भौतिक हमारे पोसेशंस हैं, हमारी संपत्तियां हैं, वो हमेशा के लिए हमारे पास नहीं रहेंगी। So we should learn to cope up with loss. इसीलिए हमको हानियों का सामना करना या हानि को बर्दाश्त करना सीखना होगा। In order to survive better in this world, ताकि इस संसार में मिथ्या से भरे हुए इस संसार में हम अच्छे से अपना जीवन गुजार सकें। तो आशा करता हूँ ये समरी जो है आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि आप और समरी चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you for watching.